हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Target Government Post में। जय हिंद सभी प्यारे भाइयों और बहनों को। बात करने वाले हैं सीआईएसएफ यानी Central Industrial Security Force. CISF से कांस्टेबल और फायर के लिए ऑनलाइन फॉर्म आ चुके हैं, जिसमें कुल पदों की संख्या है ग्यारह सौ उनचास। योग्यता यहाँ पर आप देख ही रहे होंगे कि योग्यता टेन प्लस टू जो कि न्यूनतम योग्यता है, ये आपके पास अगर होगी तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। साथ ही साथ और भी एलिजिबिलिटी आपके पास होनी चाहिए, तभी आप फिजिकल एलिजिबिलिटी और योग्यता आपकी ten plus two. Selection process हम आपको यहाँ पर पूरा बताएंगे, साथ ही साथ सिलेबस में क्या पूछा जाएगा, एग्ज़ाम पैटर्न क्या होगा और आपका जो एग्ज़ाम है ये ओ एम आर बेस्ड होगा या फिर सी बी टी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, या ओ एम आर होगा, ओ एम आर बेस्ड होगा या सी बी टी के थ्रू होगा, ये भी मैं आपको बताऊंगा। फॉर्म कैसे अप्लाई करना है, क्या गलतियां नहीं होनी चाहिए और ये जो वैकेंसी है बहुत ही ज़्यादा आपके लिए अच्छी होने वाली है अगर आपको फोर्स में जाना है। फोर्स में जाने के लिए ये वैकेंसी आपके लिए बहुत अच्छे पदों से है, तो आप इसकी तैयारी करिए। तैयारी कैसे करनी है, क्या करना है, साथ ही साथ इस पूरी वीडियो में समझेंगे। तो निगेटिव मार्किंग दोस्तों, यहाँ पर निगेटिव जो मार्किंग है वो कितनी होगी, ये जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है इन पर डिस्कस करेंगे ही करेंगे। चलिए चलते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन में। ऑनलाइन आवेदन होना शुरू हो गए हैं, लास्ट डेट क्या है इस पर भी बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा अपने दोस्तों के साथ में। अगर आप इस चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं तो नीचे दिए गए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन दबा लें और बगल में दिए बेल आइकन को ऑल करके प्रेस कर लें, जिससे आपको इसी प्रकार की अपडेट्स मिलती रहे समय से। तो दोस्तों आ चुके हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन में। आप देख रहे होंगे सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, ये नोटिस है। <clears throat> फॉर्म आपके उनतीस तारीख से ऑनलाइन होना शुरू हो गए हैं, जिसकी लास्ट डेट है चार मार्च। समय बहुत है, आराम से अप्लाई कर सकते हैं सोच समझ के। अब ये जो वैकेंसी है ये किसके लिए है, तो online application are invited from जो मेल इंडियन सिटीजन है, मतलब आप भारत के नागरिक होने चाहिए और साथ ही साथ ये पुरुष पदों की भर्ती है। अब यहाँ पर देखिए दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले पूरा अच्छे से नोटिफिकेशन आपको समझ लेना है कि आप इसके लिए एलिजिबल हैं या नहीं है। तो स्केल भी यहाँ पर दी गई है इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ। चलिए यहाँ पर देखिए और भी सिलेक्शन प्रोसेस की अगर बात करेंगे तो physical efficiency test, physical efficiency test जिसको बोलते हैं पीईटी, और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट जिसको बोलते हैं पीएसटी। फिर रिटन एग्जामिनेशन, ये आपका ओएमआर बेस्ड होगा या कंप्यूटर बेस्ड होगा, ये अभी बोर्ड ने क्लियर नहीं किया है। ये क्लियर तभी होगा आवेदन के अनुसार, आवेदन और सिचुएशन के अनुसार ये ओएमआर पे करवाते हैं आपका या कंप्यूटर बेस्ड पे कराते हैं। टेस्ट की बात करेंगे, ये जो एग्ज़ाम लेंगे ये ओएमआर पे लेंगे या कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट लेंगे, ये अभी क्लियर नहीं किया। उसके बाद में आपका डीवी होगा यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर इसके बाद में आखिरी में मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। तो चलिए देखते हैं भाई और क्या-क्या रिक्रूटमेंट है। अब एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, <clears throat> यहाँ पर आ जाते हैं जो कि है एजुकेशन क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन आपकी मिनिमम ट्वेल्थ पास होनी चाहिए, मतलब ट्वेल्थ पास के साथ साथ आपको ये ध्यान रखना है पहली चीज़ कि आप साइंस के स्टूडेंट हो, ओके। अब दूसरी बात यहाँ पर ये है कि एज लिमिट में यहाँ पर 18 से 23 ईयर बोला गया है, लेकिन इसमें छूट भी मिलेगी। छूट किसे मिलेगी? जो S C S T candidate है उसको 5 साल की छूट मिलेगी, जो ओ बी सी कैटेगरी का स्टूडेंट है उसको 3 साल की, जो एक्स सर्विसमैन है उसको भी 3 साल की यहाँ पर छूट मिलेगी। साथ ही साथ साथ ही साथ जो children and development of victims से रिलेटेड हैं उनको भी यहाँ पर देखिए 5 साल, 8 साल और 10 साल की छूट मिलेगी। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। एज लिमिट के लिए आप अपनी एज को यहाँ पर देख लीजिए कि आप अगर जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट हैं तो पाँच तीन नाइनटीन नाइन्टी नाइन से यानी 1999 से आपका चार तीन दो हज़ार चार के बिटवीन एज होना चाहिए। अगर आपकी जो एज है वो चार तीन दो हज़ार चार भी है तो भी आप एलिजिबल हो गए, आप फॉर्म भर सकते हो। अगर आप S C S T O B C हैं तो फिर आपको छूट मिल जाएगी, उसी के अकॉर्डिंग आप अपना आवेदन कर सकते हो। चलिए और आगे क्या रहने वाला है आपका सिलेबस, सिलेक्शन प्रोसेस, और सिलेक्शन प्रोसेस आपने समझ लिया है, लेकिन एक बार फिर से हम आपको यहाँ पर क्लियर कर देंगे। ये पूरा नोटिफिकेशन है, पूरा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, जो ज़रूरी चीज़ें वो मैं आपको संक्षेप में यहाँ पर बता दे रहा हूँ। चलिए यहाँ पर देख लीजिए, जो एग्ज़ाम होगा आपका वो चाहे ओ एम आर बेस्ड हो या कंप्यूटर बेस्ड हो। यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि एग्ज़ाम पैटर्न क्या होगा, साथ ही साथ यहाँ पर यह भी आपको जानकारी मिलेगी एग्ज़ाम पैटर्न सिलेबस के साथ साथ कि नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी। सबसे ज़रूरी बात होती है, क्योंकि 100 क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाने और 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स के हैं और 120 मिनट यानी 2 घंटे आपको दिए जाएंगे, जिसमें से पार्ट ए में आपका रीजनिंग है, पार्ट बी में आपका जीए है, जीए जीके जीए, और यहाँ पर पार्ट सी में मैथमेटिक्स है, और पार्ट डी में ऑप्शनल होगा, या इंग्लिश के इंग्लिश कर लो आप या हिंदी कर लो। अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं तो इंग्लिश करेंगे, हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो हिंदी करना चाहेंगे।
तो टोटल क्वेश्चन आपके यहाँ पर हो जाते हैं सौ। आप यहाँ पर देख रहे हैं the candidate who qualify is, मतलब वो <clears throat> qualify कर लेता है पीटी पीएसटी, मतलब फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट को, जो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा सेम है, will be called for written examination. अब रिटन एग्जामिनेशन होगा तो ओ एम आर बेस्ड होगा या कंप्यूटर बेस्ड होगा तो फिर सी बी टी होगा, यानी कंप्यूटर पे होगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपकी यहाँ से क्लियर हो गई। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि जो एग्जाम होगा ये किन दो लैंग्वेज में होगा, तो दे-, दो लैंग्वेज में होगा, इंग्लिश में और हिंदी में। ये दो लैंग्वेज हैं, इंग्लिश में या हिंदी में, जिसमें आप देना चाहो, जो आपको सूटेबल लैंग्वेज लगे। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं निगेटिव मार्किंग की, तो नो निगेटिव मार्किंग, कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है। तो बहुत अच्छी बात है कि कोई भी निगेटिव मार्किंग इसमें नहीं है। और आपके लिए यहाँ पर सिलेक्शन के चांसेस भी बढ़ जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिए क्या है कि पहले तो आपका यहाँ पर फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट होना है। अगर आप फिजिकली फिट हैं तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। फिर आगे आपका एग्ज़ाम होगा। एग्ज़ाम कुछ खास नहीं, आसान होता है। रीजनिंग, जनरल अवेयरनेस, मैथमेटिक्स और हिंदी ये पूछा जाता है। <clears throat> अब बात यहाँ पर ये कर लेंगे कि, कि भैया सीबीटी जो आपका होगा या जो ओएमआर बेस्ड होगा, नेक्स्ट लेवल में जाने के लिए आपके जो मार्क्स हैं वो इस प्रकार से होने चाहिए, 35% मिनिमम और यहाँ पर 33%। मतलब जो general E W S ex serviceman है उनके 35% होने चाहिए, जो S C S T O B C उनके 33% क्वालिफिकेशन मार्क्स होने चाहिए मिनिमम, ठीक है। रिटन एग्जामिनेशन या सीबीटी एग्जामिनेशन मतलब आपको ये पास करना है, फिजिकली आप फिट होने चाहिए, फिर उसके बाद में ये आपको पास करना है केवल। हम्म, तो आप दोस्तों आप समझ गए होंगे कि योग्यता के साथ साथ सिलेक्शन प्रोसेस क्या क्या है और सिलेबस, एग्जाम पैटर्न भी आप समझ गए। ओ एम आर बेस्ड या सी बी टी होगा ये भी बोर्ड ने क्लियर नहीं किया है। ये आवेदन के बाद में, आवेदन जब हो जाएंगे, लास्ट डेट हो जाएगी, उसके बाद में आज जो बोर्ड है वो क्लियर कर देगा कि ओ एम आर बेस्ड लेंगे या सी बी टी बेस्ड लेंगे। निगेटिव मार्किंग बिल्कुल नहीं है, मतलब शून्य है, जीरो है निगेटिव मार्किंग, तो आपके लिए रिक्रूटमेंट बहुत अच्छी होगी। जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। अपना ख्याल रखिए, कुछ समस्या है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं।